नमस्कार दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा रीजनिंग के पांस अती महतपूर प्रस्ण दोस्तों जो बार-बार परिशाओं में पूसे जाते हैं दोस्तों ये सारे प्रस्ण सभी परिशाओं के लिए बहुत ही महतपूर हैं दोस्तों आप कोई साभी इक्जाम देंगे तो आपके प्रेपर में ये सब प्रस्ण हमेशा देखने को मिलेंगे क्योंकि दोस्तों रीजनिंग में जो सेटेपर 10 के प्रस्ण होते हैं जो बार बार पर इस वा में पूसे जाते हैं और जिन प्रस्णों को आपको शॉल्प करने में ज्यादा टाइम दोस्तों सारे पार्ट को आप जरूर देखिएगा पिछला पार्ट अगर नहीं देखे हो तो उसे भी आप देख लिजिएगा क्योंकि दोस्तों इस सीरीज में मैं उन्हीं प्रस्णों को करा रहा हूं जो एक्जाम औरियेंटेट कोसन होते हैं जो हमेशा परिशाओं में पूसे जाते हैं जिस प्रकार के प्रस्णों की पूसे जाने की ज़्यादा संभावन होती है तो आएए दोस्तों देखते हैं पहला कोस्चन देखिएगा दोस्तों पहला कोस्चन बहुत ही इंपॉर्डेंट है और इस टाइप के हमेशा प्रस्ण परिशाओं में पूसे ज तो चार गुने दो प्लस आठ बराबर क्या होगा यहां प्रश्णवाज चक्षिन है यहीं तो आपको बताना है प्रश्ण का अंसर यहीं देना है ठीक है तो देखिए दोस्तो ऐसे कभी भी कोछ से नहीं आपकी एक्जाम में तो पहले आपको करना क्या है पहले तो गुने करेंगे 5 जोडएंगे तो क्या हो जागा 18 तरह में 5 जोड़ेंगे क्या थाbellion जोड़ेंगे तो यहां आपको प्रश्ण को ऐसे नहीं स्वाप करना है प्राश् ár का question होता है तो हम ऐसे solve करते हैं से सबको बता रहा हूं ठीक है reasoning का question है यहाँ यहाँ च्छे गुने तीन प्लस पाँच को आप जोर घटा गुना भाग कुछ भी करके यहाँ कैसे भी 10 लाईए और उसी प्रकार से देखिए यहाँ पर 20 आ रहा है कि नहीं आ रहा है तो फिर से इसकी value बताएंगे तो देखिए इसको करना क्या है कैसे solve करना है पहले आपको बटा दो सारे प्रश्णों को आप solve करने से पहले क्या किया करिए विडियो को pause करे निश्टॉप करके अपने आपसे भी solve करने की कोसिज जरूर किया करिए अगर तो दोस्तों आप से नहीं solve हो कोशिस क्या करें देखिए मैं बता रहा हूँ इसको solve कैसे करना है देखिए 6 गुने 5 कर देनेंगे आप 6 गुने 5 करेंगे तो क्या हो जागा दोस्तो 6 पच्चे क्या हो जाएगा दोस्तो 30 हो जाएगा और 30 को क्या करना है दोस्तो 3 से भाग करना है जो बीच में संख्या दिया है ना उसको क्या करना है नीचे रख दिना है और 3 से भाग करना है तो 3 से भाग करेंगे तो यह क्या जाएगा दोस्तो 10 आ जाएगा और देखिए बराबर में 20 दिया हुए इस इंपर क्या करेंगे दोस्तों चार गुने 8 करेंगे यह क्या हो जागा दोस्तों 32 हो जागा ठीक है 32 को क्या करेंगे दोस्तों 2 से भाग करेंगे 32 को जब 2 से भाग करेंगे तो कितने बार में जाएगा 16 बार में जाएगा तो प्रश के question आपके exam में आएगा तो आप अच्छे से solve कर लेंगे तो देखिए next question देखते हैं दूसरा question देखिएगा दूसरा question बेंड डिग्राम से बहुत ही important question है और यह प्रस्ण तो दोस्तों बहुत बार exam में पूछा जा चुका है previous आप paper देखेंगे railway railway SSC किसी का भी देखेंगे तो उसमें यह question आपको जरूर मिल जाएगा देखिए और इस टाइप के प्रस्ण हमेशा पूसे जाते हैं तो कैसे आप solve करेंगे प्रस्ण को पढ़िएगा प्रस्ण करें कौन से आकरिती न्याधीसो चोरो और अपराधियों के बीच संबंद को ब दिया है और अपराधियों के बीच क्या पूछ रहे है दोस्तों संबंद पूछ रहे काइस है संबंद होगा तो देखिए वेंडेग्राम के प्रस्ण को solve करने के लिए इनहीं सब्दों प्याप दोस्तों क्या करेंगे विचार करेंगे इनका एक दूसरे सापन में आपस मे इनका relation कैसा है, तो देखें कैसे सोचना है, यह चीज में आपको बता रहा हूँ, देखें, आपको इस type से सोचना है, नयाधीस का संबंद दोस्तो चोर से होता है की नहीं, नयाधीस का संबंद अपराधी से होता है की नहीं, यानि क्या नयाधीस चोर होता है या अपराधी हो और आपके दिमाग में आएगा दोस्तों चोर जो होते हैं ओपराधियों के अंतरगत आते हैं चोर चोरों किसके अंतरगत यूझ θα नहीं को करता है एक आप राध करता है थीड है यह चीज आ जाएगा अब क्या करेंगे लाष्ट वाले पर जाेंगे कईशन का अंदरगत का रखेंगे दोस्तों चोरों को रखेंगे और नियाधीस क्या होते है न चोर होते है, न इन रेकि अलग होते हैं तो इह क्यों जादा करtown है तो देखेंगे ऑप्षिन नंबर ए दोस्तों क्या फोस्तों क्या भुत सिर्फ सेAg और इस टैप के भी कोशन आपकी एक्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सौल कर लेंगे कुछ भी नहीं करना है अप्राधियों का अंतरगत क्या रखेंगे चोरों को रखेंगे और नहीं अधीशों को कहा रखेंगे बाहार रखेंगे यही ऑप्सन नमबर यह सही होगा च अब नेक्स्ट पार्ट में धीरे-धीरे आपको कभर कराता रहोंगा जैसे जैसे पार्ट बढ़ता जाएगा उसे उसे करेंडर से आपके जितने भी कोशन हुआँगे उसको मैं थोड़े-थोड़े लेवल उठाता जाओंगा ताकि आपको सारे कुशचन अच्छे से समझ बच भी नहें करना है、 देखिए, एक जनौरी को क्या पढ़ रहा है, वध्या कर रहा है? दूस्तों, एक जनौरी को क्या पढ़ रहा है? तो 1 January को नहीं count करेंगे, 1 January को तो बोली दिया है so much, ठीक है, अब बच्छा दिन इसमें कितना है दोस्तो? 30 दिन बच्छा है, और February में कितने तारी को पूच रहा है, February में कितने तारी को, February में प्रतम दिन पूच रहा है, यानि 1 February को, फरवरी में एक दिन, 30 और एक को जोड़ेंगे दोस्तों, ठीक है, इसके कितने दिन आ रहा है, जो गया पा रहा है, ये कितना दिन, 31 दिन, 30 और एक को जोड़ेंगे क्या हो जागा दोस्तों, 31 हो जागा, इसी 31 को क्या करेंगे दोस्तों, सपता से भाग करेंगे, सपता मतलब साथ से भाग करेंगे ठीक है देखिएगा, सिंपल तरीका बता रहा हूँ, आपको एक एक दिन नहीं जोड कैसे लिखना है, कि 1 जनुरी को सोमवार है, तो 2 जनुरी को मंगलवार, ऐसे नहीं आपको करना है, ठीक है, बस आपको क्या निकलनाना के बीच का दिन निकलना है पिर क्या करना है दोस्तों 7 से भाग करेंगे च्ञ साथ चूक evaluate range हो जाएगा ठीक है और 31 में 28 गटायेंगे तो जल्हाद टीन ये दोस्तों टेन यह कीजिए गा जोड़ेंगे इसी को क्या करेंगे तो तो आपको क्या आजाएगा दोस्तो फरोरी का पहला दिन आजाएगा, ठीक है, देखिएगा, क्या आएगा दोस्तो फरोरी का पहला दिन आजाएगा, सोमवार में तीन दीन जोड़ेंगे, मंगलवार जो हो जाएगा, दूसरा दीन जोड़ेंगे, क्या हो जाएगा, बुद् करता हूं दोस्तों आप इस प्रेशु को भी बहुत अच्छे तारीगे से समझ गयोंगे और स्टेप के भी कोस्टन आपके एक्जाम में आगा तो आप अच्छे से सॉल्ब कर लेंगे देखिए दोस्तों आपको सॉल्ब करने के लिए समझाने के लिए मैं इतना लिखा हूं लिखने वाली कोई ज़रूरत नहीं है कुछ नहीं को क्या कर रहे साथ को वाओ करेंगे साचोक 25 औररल कर सकते हैं बचा तीन दिन सोमखर में क्या टेंगे szomar में lus 30 . कर देंगे तो क्या हो जागा दोस्तो बिरस पतिवार हो जागा बिरस्पतिवार इसका क्या हो जागा सही आंसर हो जागा तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तो हम इस प्रश्ण को बहुत ही अच्छे तरीके से समझगेंगे aus अगला question देखते हैं अगला question देखने इस पहले दोस्तों आपको बता दू यह सब question अच्छे लगते हैं तो पीडियो को लाइक जरूर किया करिए दोस्तों ज्यादा से ज्यादा से शेयर किया करिए आपके पास जितने भी study group हो Facebook WhatsApp टेलिग्राम उसमें जरूर सेयर किया जो दोस्त नय है और चैनल को तो सब्सक्राइब करके जूड़ी जाए अगल में नोटिफिकेशन वेल आइकन का सिंबल बनता है दोस्तों नोटिफिकेशन वेल को जरूर अन कर ले ताकि डेली आपको सारे वीडियो की नोटिफिकेशन वेले क्योंकि दोस्तों मैं उन्हीं प्रेशनों को कराता हूं जो exam oriented question होते हैं जो आपके exam में हमेशा पूसे जाते हैं तो चलिए देखते हैं अगला question देखिए का दोस्तों च और अकछर की परचान्द करें यह दोस्तों एक अक्छर स्रिंगला है और सऴला यहापे बट्शलीं करें कि प्रेश्ण वह टेखिए तो इसके लिए तो आप स सबक्بहां है ठिए ल, ल पतिए ल, m? के बाद M, M के बाद N, N के बाद क्या हूँतर्ञाँ सब्सक्राइब सब्सक्राइब में घरुक्ति सब्सक्राइब एन होतायई सब्सक्राइक बार आएक प्हेले क्या आता है विक के पहले किया आता है दोस्तो यहाँ पर क्या हो जाएगा तो इस प्रशण आपकी से सब्स ripple कर लेंगे चलिए अगला question देखते हैं दोस्तों पांचवा question पांचवा question भी बहुत ही important है question क्या है पढ़िएगा question है निमलिखित दी गई आकरिती में प्रशन चीन में के अस्थान पर कौन सी उप्युक्त संख्या आएगी देखिये गाई कहां पर इस पर प्रशन चीन है तो देखिये यहाँ पर शरकल में यहाँ पर प्रशन आपको बताया है कौन सी उप्युक्तả Lाएयगी इसके लिए करेंगी इसको क्या कैसे है फौल स्वाल को बता रहा हूं पहले आप क्या कर रहे है वुडियू को लेंगे हुआ धुट गारने की जरूर कोशिफित करए कर रहा है इसको कैसे सॉलब करने पांच वोस्चन है पहले आप अपने 27 कैसे लाना है यह जो 7 है 5 यह 5 है 3 है इन ही को दोस्तों हमें कुछ करके यहां पर क्या लाना है दोस्तों 27 लाना है तो हम क्या करेंगे अगर जो दोस्तों मैं बोलू आप जोड़िए 7 5 क्या हो जागा 12 15 17 17 में तीन जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों 20 हो जाएगा 27 नहीं हुआ अगर जो इससे बोलें दोस्तों नौच है पंदरा पंदरा पांच 20 23 तेज यहां पर 32 नहीं हो रहा है जब ऐसे नहीं हो रहा है तो मैं आपको बता रहूं करना है कैसे देखिए यह पांच है यह सामने क्या है तीन है इन दोनों को आपस में गुणा कर देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों तीन हो जाइगा और सब्सले आपको समझ में आया क्या करना है गले यह City यह तीन और इसको आपस में गुणा कर देना है और यह जो साथ और पांच इसको जोड़ देना है 15 और 15 में 12 जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा तो 27 हो जाएगा यहां पर आपको बीच में नजर आ रहा होगा ठीक है इसी प्रकार से जो आपका प्रेशन पूछ रहा है उसका अभी अंसर करेंगे आठिंटे चार करेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों आठ गुले चार करेंगे तो आठ टोपतिस हो जाएगा और बथीस में दोस्तों त् Ee सब कर लें तो आपको चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर किज neighboring विडियो आपको सारे वीडियो की नोडिफिकेशन मिले तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में और भी इंपर्टन प्रिशनों के साथ तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद